हेलो बालको, कैसे हो? बालको हमने पहले दो वीडियो के अंदर जो है, दो क्या कितनी सारी वीडियो गई, उनके अंदर हमने दो चैप्टर किए हैं, फाइनाइट डिफरेंस का और interpolation विद इक्वल इंटरवल का। अब जो हम यहाँ पर चैप्टर बात करेंगे वो है हमारा third chapter, interpolation with unequal intervals का ऑफ द आर्गुमेंट। सपोज करिए तुम्हारे सामने क्वेश्चन ऐसा आ गया, x की वैल्यू ऐसे दी गई वन थ्री सेवन टू, एक मिनट नहीं नाइन, और यहाँ पर दे दिया मान लीजिए टेन, जरा और y की वैल्यू दे दी गई, कुछ भी दे दी गई, यहाँ दे दिए ट्वेंटी सेवन दे दिया, सिक्सटी दे दिया, ट्वेंटी एट दे दिया, नाइन दे दिया, फोर दे दिया, वैसी कुछ भी लिख दी मैंने। चलो और छोटी छोटी सी मान लो, ज्यादा बड़ी हो गई, टू हो गया, नाइनटीन हो गया, नाइनटी वन हो गया, नाइनटी टू हो गया, नाइनटी फाइव हो गया, ये दे दी। अब जरा x में देखना, यहाँ पर डिफरेंस कितने का है, दो का, यहाँ पर डिफरेंस कितने का है, चार का, यहाँ पर डिफरेंस कितने का है, दो का, यहाँ पर डिफरेंस कितने का है, वन का। तो ये डिफरेंस इक्वल नहीं है, तो वहां पर डिफरेंस इक्वल था उस चैप्टर के अंदर, यहाँ पर है अनइक्वल। तो हम इस तरह की प्रॉब्लम करेंगे, वो हमें x की ऐसी वैल्यू देगा जो इंटरवल उनका अलग अलग होगा। और क्या आएगा, एफ फोर की वैल्यू निकाल के दिखाओ, फंक्शन की वैल्यू बताओ फोर पर, तो फोर हमारी रेंज के अंदर है, भले ही इंटरवल अलग अलग है लेकिन रेंज के अंदर तो है ही। तो इसका मतलब हम कर रहे हैं interpolation, और जब रेंज से बाहर पूछा जाता है तो सब बोलते हैं एक्सट्रापोलेशन। वो तो सब जानते हो, वो तो तुम interpolation वाले चैप्टर में जाकर पढ़ लोगे, उसमें कोई ऐसी बड़ी बात नहीं है। अब हम जो बात कर रहे हैं यहाँ पर अनइक्वल की बात कर रहे हैं। बच्चों अनइक्वल के अंदर होता क्या है, जब हमें इंटरवल अलग, मतलब इंटरवल अलग अलग दिया गया होगा तो हमें फॉर्मूले अलग यूज करने पड़ेंगे, वे वाले फॉर्मूले यूज नहीं करेंगे जो हमने वहां पढ़े थे फॉरवर्ड interpolation और बैकवर्ड वाले। तो यहाँ पर हमें अपने आप अलग फॉर्मूले पहले ड्राइव करने पड़ेंगे और फिर उनसे क्वेश्चन सोल्व करने पड़ेंगे। तो फॉर्मूले बनाने से पहले हम कुछ और डेफिनेशंस हैं उसके अंदर, तो वो डेफिनेशन की बात कर लेते हैं। तो ध्यान दीजिए, हमने जो अब तक पढ़े हैं कुछ सिंबल्स पढ़े हैं, कुछ ऑपरेटर्स पढ़े हैं, जैसा कि हमने पढ़ा है ये, ये सब फॉरवर्ड, तुम्हें ध्यान होगा फॉरवर्ड डेल बोलते हैं, और इसका मतलब भी तुम्हें पता होगा कि फंक्शन में पहले इंटरवल एच बढ़ा देते हैं, माइनस फंक्शन ऐसे ही कम कर देते हैं, ये इसका फॉरवर्ड का मतलब होता है। ऐसे ही बैकवर्ड पढ़ा है हमने, फंक्शन पर किस तरह काम करता है, पहले फंक्शन ऐसे लिख देते हैं, फिर फंक्शन में से एच कम कर देते हैं, ये बैकवर्ड पढ़ा। फिर पढ़ा था मैं शिफ्ट ऑपरेटर, याद होगा तुम्हें, शिफ्ट ऑपरेटर होता है फंक्शन में x प्लस एच कर दीजिए। तो ऐसे ही ये जितने भी तुम्हें यहाँ बताए गए हैं उनके अंदर इंटरवल जो है वो एच है। लेकिन अब जो हम बात करेंगे यहाँ पर नए कुछ ऑपरेटर सीखेंगे, जिसमें पहला ऑपरेटर Divided Difference। अब ये Divided Difference है क्या, ठीक है, तो Divided Difference के लिए संकेत बनाया गया है ये, जो फॉरवर्ड का संकेत होता है ना डेल वाला, इसको बीच में ना काट दिया गया, इसे कहा गया है Divided Difference।
Divided Difference. तो एक ये नया संकेत है और इसका क्या मतलब है वो मैं तुम्हें समझाने जा रहा हूं, लेकिन ध्यान रखना इस ये तो हमारा डेल कहलाता है, इसको बैकवर्ड डेल बोल देते हैं बहुत से लोग, या इसे कभी कभी नेबला भी बोल देते हैं, नेबला, नेबला भी कहते हैं उल्टे वाले डेल को। ये शिफ्ट ऑपरेटर होता ही है और ये बनाया हमने डिवाइड डिफरेंस, ठीक है। इसका मतलब क्या है इस संकेत का, वो मैं तुम्हें समझा रहा हूं। सपोज करिए तुम्हें x की वैल्यू ये दी गई है, x zero, x one, x two, dot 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 x n, कितनी भी हो सकती है, वो x की वैल्यू जो देगा कोई बात नहीं है, उन पर फिर फंक्शन की वैल्यू नोट करिए। इस पर मान लीजिए y की वैल्यू है, या वैसे लिख देता हूं f के रूप में, एफ एक्स जीरो, इस पर है एफ एक्स वन, अगले पर है एफ एक्स टू और dot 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 f x n. ये आर्गुमेंट्स दिए गए हैं हमें, आर्गुमेंट्स मैं लिख देता हूं आर्गुमेंट्स, और ये हमारी एंट्रीज है। और यहां पर एक बात ध्यान रखना, जो एंट्री दी गई है E N T R Y, entry जो दी गई है, एंट्री नहीं आर्गुमेंट जो दिए गए हैं उनके अंदर इंटरवल जो है वो सेम नहीं है, अलग अलग है, बस ये ध्यान रखना क्योंकि चैप्टर हम पढ़ रहे हैं अनइक्वल वाला, ठीक। अब सबसे पहली बात करते हैं यहाँ पर हम Divided Difference होता क्या है, तो ध्यान सुनना। सेकंड एंट्री में से फर्स्ट एंट्री को माइनस करो, एफ एक्स वन में से एफ एक्स जीरो, इसको बोलते हैं फॉरवर्ड डिफरेंस, जो हमने सबसे पहले चैप्टर में पढ़ा था, फॉरवर्ड डिफरेंस। सेकंड एंट्री में से फर्स्ट वाले को माइनस करो। अब ऐसे ही यही काम तुम्हें आर्गुमेंट पर करना है। तुमने यहां पर दो एंट्री यूज करी है तो दो आर्गुमेंट ये वाले यूज करो, एक्स जीरो एक्स वन, और सेकंड उल्टा बिल्कुल सेम करना, सेकंड वाले आर्गुमेंट में से फर्स्ट वाले आर्गुमेंट को माइनस करो, तो इन पूरे जो रेशो बनी हो, अनुपात बना, इस रेशो को ही बोलते हैं इस फंक्शन का फर्स्ट Divided Difference. और इसके लिए संकेत होता है, तो मैं यहां पे फिलहाल तो डेफिनेशन लिख रहा हूं। ये वाली जो रेशो बनी is called, ये हमने सब अपने पास से माना है, y की वैल्यू हमें ये दी गई है, तब हम कहते हैं इसको, इसको is called first divided difference, first divided difference, इसे फर्स्ट Divided Difference कहते हैं किसका, ऑफ फंक्शन एफ एक्स का। किन आर्गुमेंट पे कहते हैं, at x zero comma x one, दो आर्गुमेंट पे। तो जब भी Divided Difference निकलता है, फर्स्ट Divided Difference, दो आर्गुमेंट इस्तेमाल किए जाते हैं, ठीक है। इसे डिनोट कैसे करते हैं, एंड डिनोटेड बाय, इसके दो संकेत हैं इस रेशो को दिखाने के, इस अनुपात को दिखाने के। पहला संकेत एफ लिखेंगे, अंदर लिखेंगे एक्स जीरो एक्स वन, या बहुत से लोग ऐसा भी संकेत दे देते हैं, ऐसा बनाते हैं, काट देते हैं, और यहां पर दो आर्गुमेंट दिखाने एक्स जीरो एक्स वन, तो पहले यहां पर एफ लिखते हैं और वो जो फंक्शन है पहले आर्गुमेंट पे लिखी जाती है एफ एक्स जीरो, संकेत है या कुछ नहीं है, और यहां पर लिख देते हैं दूसरा आर्गुमेंट एक्स वन। तो ये दो संकेत हैं। तो इसका मतलब ये हुआ that is, हम यदि कहीं पर ऐसा लिखा हुआ हो f x zero x one.
x zero x one, या ये कह दीजिए ये लिखा हुआ हो, एक ही बात है, ऐसा लिखा हुआ हो, तो इसका मतलब होता है ये रेशो। तो ये फॉर्मूला बन गया तुम्हारा फर्स्ट Divided Difference का, ये ये बन गया। तो x one minus x zero, इसे तुम्हें रट गिरना है इस फॉर्मूले को, इसको रट गिरिए। लेकिन अब बात उठती है अगर आर्गुमेंट चेंज कर दी जाए, हाँ तो कोई बात नहीं है, फर्स्ट Divided Difference बदल जाएगा। अब मैं सिमिलरली करके लिखूंगा, सिमिलरली ध्यान से देखना, अगर तुमसे पूछा जाता है x1 और x2 argument हो तो क्या करना है, या ऐसा संकेत देना, ऐसा यहां लिखेंगे x1 और यहां लिखेंगे x2, पहला आर्गुमेंट फंक्शन के अंदर और दूसरा आर्गुमेंट बाहर। तो इसकी डेफिनेशन क्या बनी इसके अनुसार, इसके अनुसार बस रट लो। यहां पर देखो जरा x0 x1 argument है तो बाद वाला आर्गुमेंट पहले लिखा जाएगा, मतलब यह कह दीजिए इस आर्गुमेंट को पहले लो छोड़ दो, तो क्या बचा x1 बचा, तो x1 पर फंक्शन की वैल्यू माइनस के, फिर जो लास्ट को छोड़ दो, लास्ट को छोड़ने का मतलब x1 को छोड़ दो, अब की बात x0 की। फिर सुन लो हमारे पास में दो आर्गुमेंट है, एक x0 है एक x1 है, तो पहले इसे छोड़ो तो जो बचेगा उस पर फंक्शन की वैल्यू लिखनी, लिखनी है, फिर माइनस लगाना है, फिर दूसरे वाले आर्गुमेंट को छोड़ देना है, पहले पर जो आर्गुमेंट बचा उस पर फंक्शन की वैल्यू लिखनी है, और नीचे जैसा तुमने x1 x0 लिखा बिल्कुल सेम नीचे लिखने हैं बस। इस रेशो को याद रखिए, यही फॉर्मूला है बस। अब जैसे मान लो तुमसे पूछ रहा है x1 x2 पर, तो x1 को छोड़ दो, केवल x2 पर फंक्शन की वैल्यू माइनस, अब की बार x2 को छोड़ दो तो किस पर, x1 पर फंक्शन की वैल्यू, और नीचे लिखा जाएगा x2 minus x1। Last में से पहले घटाना, बस इस रेशो को कहेंगे हम फर्स्ट Divided Difference. लेकिन ये आर्गुमेंट पर बदल गया, अब ये x1 x2 पर है। इसी तरह से यदि मतलब आर्गुमेंट और चेंज कर दिए जाए, हाँ तो और निकाल सकते हो। तो यहां पर कुछ ध्यान देना है तो बस आर्गुमेंट पर ध्यान देना, आर्गुमेंट क्या लिए जा रहे हैं। और डेफिनेशन तो बड़ी सिंपल सी है, एक और करके दिखाता हूं। अगर मान लीजिए कोई तुमसे कहता है इसी तरह से अब की बार first argument first Divided Difference निकालो x2 x3 argument पर, तो कोई बड़ी बात नहीं है, या तो ये संकेत लिखो या ये संकेत, एक ही बात है। फिलहाल तो मैं समझाने के लिए लिख रहा हूं। तो यहां लिखा जाएगा x2 और यहां लिखा जाएगा x3। इसका मतलब क्या है, इसका मतलब एक रेशो है, एक अनुपात है। कैसे, पहले x2 छोड़ दो तो x3 पर फंक्शन की वैल्यू माइनस, अब x3 छोड़ दो लास्ट वाला तो x2 पर फंक्शन की वैल्यू और अपॉन में x3 minus x2 लिख दो, बस ये रेशो होती है। ठीक है, इसी तरह से हम यहां पर कोई भी दो आर्गुमेंट दे तो हम बड़े आराम से फर्स्ट Divided Difference बता सकते हैं। एक मैं रफ एग्जांपल लिखता हूं वैसे जो है, ध्यान सुनना। मान लीजिए x की वैल्यू ये दी गई है 0 1 3 और यहां लिख दिया मान लीजिए 4, ये रहा, और फंक्शन की वैल्यू ये दी गई है एफ एक्स कह दीजिए या वाई कह दीजिए, एक ही बात है। यहाँ 3, यहाँ 7, यहाँ 9 और यहाँ पर मान लीजिए 8 या 10 कह दीजिए, ये डाल दिया, ये फंक्शन की वैल्यू है। ठीक है, अब तुम्हें फर्स्ट, फर्स्ट Divided Difference निकालना जीरो वन पर, ये, ये संकेत है इसका, ये ऐसे लिखोगे संकेत में, ऐसे काट दोगे, या फंक्शन पहले आर्गुमेंट पर जीरो पर और लिखा जाएगा नीचे वन। ये नोटेशन लिखी या नोटेशन एक ही बात है। ये डेटा दिया गया है, अब पूछा गया फर्स्ट Divided Difference लिख के दिखाओ इससे, तो कोई बड़ी बात नहीं है, बस तुम्हें लॉजिक याद होना चाहिए। पहला छोड़ दो तो वन पर फंक्शन की वैल्यू, फिर लास्ट छोड़ दो तो जीरो पर फंक्शन की वैल्यू, फिर माइनस लगा दो, बिल्कुल सेम नीचे वन माइनस जीरो। तो बताइए वन पर फंक्शन की वैल्यू कहाँ है, वन पर फंक्शन की वैल्यू सेवन है, तो सेवन माइनस जीरो पर कितनी है, थ्री है, तो थ्री लिख दो अपॉन में वन माइनस जीरो, कुल मिला के कितना आ गया, फोर आ गया, ये हो गया। तो फर्स्ट Divided Difference निकालना बहुत आसान है, कोई कुछ नहीं करना पड़ता। ऊपर ये जो ऊपर वाला हिस्सा होता है ये होता है फॉरवर्ड डिफरेंस, सेकंड आर्गुमेंट में फर्स्ट माइनस करते हैं, वही तो है ये, ठीक है। लेकिन इसको याद रखो, ऐसा याद रखो, पहला छोड़ना है दूसरे पर निकालना है, दूसरा छोड़ना है पहले पर निकालना है, दूसरे का मतलब लास्ट छोड़ना है, ठीक है। अगर मान लीजिए तुमसे ये कहा जाए, एक तुमने ये एग्जांपल दी, अगर मान लो तुमसे कोई कहता है अब की बार फर्स्ट आर्गुमेंट ओ फर्स्ट डिवाइडेड बाय निकालना थ्री फोर पर, इन दो आर्गुमेंट पे निकालो, इन दो पे, तो फॉर्मूला याद रखो, पहला, पहला छोड़ो फोर पे निकाल दो, फिर लास्ट छोड़ दो थ्री पे निकाल दो, अपॉन में फोर माइनस थ्री कर दो, जो ऊपर लिखा वो नीचे लिख दो, बस ये विदाउट फंक्शन के ऊपर वाला फंक्शन के। फोर पर फंक्शन की वैल्यू टेन है, ये टेन माइनस थ्री पर फंक्शन की वैल्यू कितनी है, नाइन है, तो नाइन लिख दिया, अपॉन फोर माइनस थ्री, इसे सोल्व कर दो तो कितना आ जाएगा वन बाई वन, कुल मिला के बना गया आंसर। तो इस तरह से हम फर्स्ट Divided Difference निकाल सकते हैं, इसी तरह से हम second divided difference, third divided difference निकाल सकते हैं। तो वो क्या होगा सेकंड Divided Difference, अब उसकी डेफिनेशन बताता हूं मैं, देखिए ध्यान देना, यहां लिख रहा हूं मैं सेकंड Divided Difference, डिफरेंस ये क्या होता है, सेकंड Divided Difference हमेशा तीन आर्गुमेंट पर काम करेगा। जरा फर्स्ट Divided Difference दो आर्गुमेंट पर काम करता है, सेकंड तीन पर करेगा। एक मान लो एक्स जीरो है, एक एक्स वन है और एक एक्स टू है। तो इसकी डेफिनेशन ध्यान से सुना मेरी बात। पहले दूसरा संकेत इसका ये है, ये बनाओगे, यहाँ पे अब की बार स्क्वायर लगाओगे, यहाँ पर फंक्शन लिखी जाती है हमेशा फर्स्ट आर्गुमेंट पर, यहाँ एक्स जीरो, और बाकी जो दो आर्गुमेंट बचेंगे वो यहाँ लिखे जाएंगे x one comma x two. तो ये है सेकंड Divided Difference का नोटेशन, संकेत। अब इसकी डेफिनेशन क्या है वो ध्यान सुनो। पहला छोड़ो, दो बचेंगे, क्या बचेंगे, एक्स वन एक्स टू, फिर माइनस, अब क्या लास्ट छोड़ो, पहले दो बचेंगे एक्स जीरो एक्स वन बस, और बटे में क्या आएगा, लास्ट में से पहला जाएगा x two minus x zero. तो ये कहलाता है सेकंड Divided Difference. फिर सुन लीजिए, पहला छोड़ दीजिए, दो बचे, दो पर निकालो फंक्शन की वैल्यू, फिर माइनस, फिर लास्ट छोड़ दो, फिर दो बचे तो इन पर निकाल दो, और अपॉन में क्या करना, इसमें से इसे माइनस करना, ऊपर भी देखो ये करा four minus three one minus zero, ये नहीं करा, तो ऐसे करना, लास्ट में से पहला घटाना नीचे की ओर। इस रेशो को बोलते हैं सेकंड Divided Difference. अगर तुम थोड़ा सा ध्यान से देखो तो सेकंड Divided Difference के अंदर ये वाला क्या है, ये फर्स्ट Divided Difference है।
किस, किस आर्गुमेंट पर, एक्स वन एक्स टू पर। और ये वाला भी हमारा फर्स्ट Divided Difference है, किस आर्गुमेंट पर, एक्स जीरो एक्स वन पर। तो इसको भी सोल्व कर लो अगर सोल्व करना है तो तुम्हें। ले, मैं इसको सोल्व करके दिखा देता हूं। अगर मान लीजिए ये सोल्व करना है तुम्हें तो one upon x two minus x zero, तो यहां पर बताओ फर्स्ट Divided Difference याद करो, पहला छोड़ो एक्स टू पर फंक्शन की वैल्यू, फिर माइनस, फिर लास्ट छोड़ो एक्स वन पर फंक्शन की वैल्यू, और लास्ट में से पहला घटाना, बस ये ध्यान रखना, तो x two minus x one. First तो ऊपर शिकायत ना अभी, ऐसे यहाँ फर्स्ट लग जाएगा, पहला, पहले, पहला छोड़ दो तो एक्स वन पर फंक्शन की वैल्यू, फिर लास्ट छोड़ दो एक्स जीरो पर फंक्शन की वैल्यू, नीचे x one minus x zero, और जो फंक्शन की वैल्यू दी गई हो वो यहां भर दो, सोल्व कर दो, ये बन गया सेकंड Divided Difference. तो सेकंड Divided Difference कोई मुश्किल काम नहीं है, बिल्कुल एक लॉजिक याद रखो, सारे एकदम हो जाएंगे। थर्ड बनाना हो तो हाँ थर्ड बना दो, third Divided Difference, Divided Difference निकालना तुम्हें। देखिए बहुत सिंपल सा लॉजिक है। अगर मान लीजिए तुम्हें थर्ड चाहिए तो आर्गुमेंट इसके लिए थर्ड के लिए एक ज्यादा चाहिए, x zero, x one, x two, x three, चार आर्गुमेंट चाहिए थर्ड के लिए, चार। सिंपल सा लॉजिक है, पहले एक छोड़ दो तो क्या कितने बचेंगे, तीन बचेंगे, कौन कौन से, x one, x two, x three, तो इस पे निकाल दीजिए और ये कहलाएगा सेकंड Divided Difference. ये वाला देखो सेकंड के लिए तीन चाहिए थे तो सेकंड कहलाएगा, फिर माइनस, फिर लास्ट छोड़ दो तो पहले तीन पे निकाल दो, F x zero, x one और एक्स टू, और अपॉन में आ जाएगा लास्ट में से पहला x three minus x zero, ये रहा। तो इस तरह से हम कोई भी Divided Difference निकाल सकते हैं। जैसे हमने ये थर्ड निकाला, इसी तरह हम एन वन भी निकाल सकते हैं। एन वन निकालना है तो एन वन निकाल देता हूं मैं, एक मिनट में ऐसा ऊपर कर देता हूं। अब तुम्हें मान लो निकालना है nth Divided Difference, Divided Difference. देखो बच्चों मेरी राइटिंग थोड़ा सा गड़बड़ कर सकती है, लेकिन मेरी भावनाएं बड़ी अच्छी होती हैं समझाने के लिए, इसलिए राइटिंग में मत जाना, थोड़ा बहुत एडजस्ट कर लेना। अब देखो यहाँ पे हम nth Divided Difference निकाल सकते हैं, लगाओ तुक्का, एन वन निकाल रहे एन वन, तो समझ जाओ कितने चाहिए। पहले इसका संकेत दूसरा दे दूं इस वाले का, थर्ड वाले का, थर्ड वाले का संकेत होगा ये, थर्ड है तीसरा, ये निकल लगाओगे, पीछे लिखोगे एफ, पहला आर्गुमेंट यहां लिखा जाएगा और बाकी यहां लिखे जाएंगे x one comma x two comma x three, ये संकेत भी तुम दे सकते थे। ऐसे देखो nth वाले को कितने आर्गुमेंट चाहिए, एन प्लस वन, तो x zero, x one, x two, dot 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 x n, ये एन प्लस वन हो गए। लॉजिक वही है, पहला, पहला छोड़ो बाकी पे लिख दो x one, x two, dot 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 x n. अब तुम्हें क्या करना, लास्ट छोड़ना और शुरू के लिख देने, कौन कौन से, x zero, x one, dot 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 x n minus one, और अपॉन में लास्ट में सही है। तो इस रेशो को ही बोलते हैं हम nth Divided Difference. और इसका दूसरा संकेत यदि तुम बनाना चाहते हो तो ऐसा बनेगा, del n f x zero, और यहां लिखे जाएंगे सारे x one, x two, dot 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 dot, into में ये सारे, नहीं कोमा सॉरी कोमा, इनटू में Dot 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 x n minus one. बस जी, तो ये तरीका होता है Divided Difference का, तुम सारे समझ गए होगे। फिर भी मैं एक एग्जांपल और देकर और क्लियर करना चाहता हूं। सपोज करिए हमारे सामने बड़ी सिंपल सी एग्जांपल दी गई है, x की वैल्यू है वन टू फोर सेवन और फंक्शन की वैल्यू दे दी है, वैसे ही लिख रहा हूं मैं तो ट्वेंटी टू, ट्वेंटी या थर्टी दे दी, यहाँ पे एटी टू दे दी, यहाँ पर वन जीरो सिक्स दे दिया। एक नंबर और बढ़ा देता हूं मैं, ट्वेल्व है, मान लीजिए है टू वन सिक्स, ये आ गया। तुमसे कोई कहता है सेकंड Divided Difference निकालो, सेकंड Divided Difference निकालो, तो तुम उससे ये पूछना सेकंड Divided Difference किस किस आर्गुमेंट पर निकालो, one two three, one two, one two four पर निकालो, या टू फोर सेवन पर निकालो, या फोर सेवन ट्वेल्व पर निकालो। आर्गुमेंट बताने पड़ेंगे उसे। तो उसने समझ समझ करो शुरू वाले ले लिए, तीन ले लिए, कौन कौन से, वन, तो वन यहां लिखेंगे, टू फोर यहां लिखेंगे, या ये संकेत देंगे एफ वन टू फोर, ये नोटेशन दीजिए या ये नोटेशन दीजिए। सेकंड निकाल रहे हैं तो सामने वाले से ये जरूर पूछना है कि ये बता आर्गुमेंट कौन से यूज करने हैं, तो आर्गुमेंट उसने बता दिया वन टू फोर, तो कोई दिक्कत नहीं। अब हमें इसकी डेफिनेशन पता है, पहला आर्गुमेंट छोड़िए, टू फोर पर फर्स्ट आर्गुमेंट आएगा, वो फर्स्ट Divided Difference, फिर माइनस, अब लास्ट का छोड़ दीजिए तो वन टू पर फंक्शन की वैल्यू निकाल दीजिए, एक मिनट, वन टू पर, और अपॉन में क्या जाएगा, लास्ट माइनस फर्स्ट, तो फोर माइनस वन कर दीजिए, ये कितना बैठ गया थ्री। अब इनको सोल्व कर दीजिए इन वाले को, ये फर्स्ट Divided Difference है, पहला छोड़ो फोर तो एफ फोर आएगा, माइनस के एफ टू आएगा, अपॉन फोर माइनस टू, फिर इसे सोल्व करो, पहले वन को छोड़ो तो टू पर आएगा, फिर टू को छोड़ो वन पर आएगा, और नीचे आ जाएगा टू माइनस वन, बस इन्हें सोल्व कर लीजिए। तो इस तरह तुम Divided Difference किसी भी फंक्शन के किसी भी आर्गुमेंट्स पर निकाल सकते हो, बस तुम्हें थोड़ा सा लॉजिक लगाना है। यहाँ बैठ जाएगा वन बाई टू, देखो एफ फोर की वैल्यू फोर पर फंक्शन की वैल्यू एटी टू है, एटी टू माइनस टू पर कितनी है थर्टी है, ये रही, फिर माइनस ये बैठ जाएगा वन, और इसमें लगाइए टू पर फंक्शन की वैल्यू कितनी है थर्टी है, वन पर कितनी है ट्वेंटी टू है। अब इसे थोड़ा बहुत कैलकुलेट कर लो, वो तुम्हें आता ही होगा कैलकुलेट करना, बड़े आराम से इसका आंसर निकल जाएगा। बस ये है सेकंड डिवाइडेड। चाहे वो तुमसे थर्ड पूछे थर्ड भी निकाल सकते हो। थर्ड में कितने चाहिए, थर्ड में कम से कम चार चाहिए। फोर्थ में कितने चाहिए, फोर्थ में जो है हमें पांच आर्गुमेंट चाहिए, एक दो तीन चार पांच आर्गुमेंट है, बस फोर्थ तक निकल सकता है इसका, फिफ्थ नहीं निकल सकता है इसका, ठीक है। तो तुम्हें Divided Difference समझ में आ गए होंगे। एक क्वेश्चन में तुम्हें और बताता हूं, ध्यान सुनना यहाँ पर, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट कह सकता हूं मैं इस क्वेश्चन को। ये एक मिनट देखो बच्चों, ये क्वेश्चन लिख दिया मैंने, ये क्वेश्चन था, ध्यान से देखिए। इस क्वेश्चन में साफ लिखा हुआ है तो मैं थर्ड Divided Difference निकालना, आर्गुमेंट है यहाँ पर देखो ए बी सी डी, चार आर्गुमेंट दिए गए हैं। मैंने तुम्हें बताया था यहाँ पर जो ये फंक्शन होती है, लेकिन ये फंक्शन किसमें लिखी है, ए के रूप में, ठीक है। दिमाग लगाओ, ए की जगह थोड़ी देर के लिए एक्स कर लो, तो यहाँ पर फंक्शन होगी वन अपॉन एक्स, फंक्शन जो है यहाँ पर वास्तव में वन अपॉन एक्स है, क्योंकि मैंने बताया तुम्हें जब भी यहाँ पर फंक्शन लिखी जाएगी तो पहले आर्गुमेंट पे लिखी जाती है। अब सोचो यहाँ से एफ ए क्या बनेगा, एफ ए बनेगा वन अपॉन ए, इसका मतलब यहाँ पर वन अपॉन ए लिखा हुआ तो तभी तो एफ ए आएगी। तो मैं ये कहना चाह रहा हूं कि ये संकेत थोड़ा समझ लेना। यहाँ पर आ गया बी सी डी है, तो यहाँ पर फंक्शन जो है वास्तव में वो एफ ए है। पहले आर्गुमेंट पर फंक्शन की वैल्यू लिखी होती है यहाँ पर। अगर मान लो किसी वजह से यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर लिखा हुआ A cube plus B cube लिखा हुआ, sorry A cube plus A square, अब प्लस के फाइव लिखा हुआ, ये लिखा हुआ डेल क्यूब लिखा हुआ था, और यहाँ पर बी और यहाँ सी और यहाँ डी लिखे हुए, तो हमें पता है यहाँ पर जो फंक्शन दी जाती है वो फर्स्ट आर्गुमेंट में दी जाती है। तो फर्स्ट आर्गुमेंट क्या है, ए है, तो ए को थोड़ी देर को मिटो क्या है एक्स कर लियो, तो फंक्शन पहचान में आ जाएगी तुम्हें। तो यहाँ पर फंक्शन होगी एक्स क्यूब, यहाँ पर होगा एक्स स्क्वायर प्लस के फाइव, तो फंक्शन ये रही होगी। तो यहाँ पर जब ये संकेत में, इस संकेत में बस यही कंफ्यूजन रहता है, यहाँ जो फंक्शन हो गया हमेशा ये फर्स्ट आर्गुमेंट में होगी, तो फंक्शन पहचानने के लिए ए की जगह उठाकर एक्स कर लियो। अगर यहाँ वन लिखा होता वन वन वन, तो वन की जगह एक्स कर लेते, तो फंक्शन बन जाएगी हमारी। तो फंक्शन हमें पहचान में आ जाएगी फंक्शन क्या रही होगी, ठीक है। तो हमने ये फंक्शन जो है वास्तव में वो वन अपॉन एक्स है। अब चलो बताओ, इसको मैं दूसरे संकेत में लिखता हूं, इससे कंफ्यूजन हो रहा है मैं। हाँ, चारों ए बी सी डी चारों आर्गुमेंट मैंने यहाँ पे लिख लिए। अब लॉजिक लगाओ क्या मतलब है इसका, लगाओ। पहला आर्गुमेंट छोड़ो तो किस पर निकालना है, बी पे, सी पे, डी पे, फिर माइनस। अब लास्ट छोड़ो तो डी छोड़ दिया तो किस पर, ए बी सी पर। अब नीचे क्या आएगा, डी माइनस ए, लास्ट में से पहला घटाना, तो one upon D minus A तो बाहर फेंक दिया हमने। अब इनको सोल्व करना, इनको चलो इसे सोल्व करते हैं। इसका मतलब है सेकंड Divided Difference, तो बी छोड़ दो, बी छोड़ेंगे तो क्या आएगा, सी और डी माइनस, अब की बार डी छोड़ो तो डी छोड़ोगे तो क्या आएगा, बी सी अपॉन में क्या आएगा, डी माइनस बी, फिर माइनस। अब इसको लगाओ, ये भी हमारा सेकंड Divided Difference है, क्योंकि इसमें कितने आर्गुमेंट है, तीन है, तो सेकंड हुआ, तो सेकंड क्या लिखेंगे, पहले ए छोड़ दो तो क्या लिखा जाएगा, बी सी, फिर माइनस, फिर इसे छोड़ दो सी को तो क्या जाएगा, एफ ए बी, और अपॉन में आ जाएगा सी माइनस ए। बस ये समझ में आ गया होगा, बहुत आसान टॉपिक है, ठीक है। अब यहां पर तुम्हें और थोड़ा सा करना पड़ेगा। अब वो क्या करना पड़ेगा वो समझो, क्योंकि यहां पर दो आर्गुमेंट लिखे हुए हैं एफ के अंदर, तो इसका मतलब ये first argument, first Divided Difference है, ये भी फर्स्ट है, तो इन्हें भी सोल्व करना पड़ेगा। तो यदि मैं ऐसा सोल्व करूंगा तो यहाँ पर घिचपिच सी हो जाएगी, मैं ऐसा वन मानकर अलग छोड़ देता हूं, मैं अलग अलग कर लेता हूं। चलो जी, सबसे पहले तो मुझे बताओगे एफ सी डी, इसका मतलब क्या है, फर्स्ट Divided Difference. तो सी छोड़ दो तो डी पर फंक्शन की वैल्यू माइनस डी छोड़ दो तो सी पर फंक्शन की वैल्यू, नीचे क्या जाएगा डी माइनस सी, तो बताओ एफ डी की वैल्यू क्या बैठेगी? ऊपर देखो फंक्शन थी हमारी वन अपॉन एक्स, तो एक्स की जगह डी भर दो तो वन अपॉन डी बैठेगी यहाँ पर, माइनस इसकी जगह वन अपॉन सी बैठेगा, अपॉन में डी माइनस सी, एलसीएम लियो, जब एलसीएम लोगे डी सी तो सी माइनस डी अपॉन में डी सी और into D minus C, minus common ले लो तो ये वाला फैक्टर कट जाएगा, तो कुल मिला के आ जाएगा माइनस के वन अपॉन डी सी, यही आ गया। तो ये हमने निकाल दिया F C D, first divided difference आ गया हमारा ये वाला। लेकिन इसी के आधार पर फिर तो हम यही बता सकते हैं डायरेक्ट, क्योंकि फंक्शन में सिमेट्री का रूल लग जाएगा। तो अब इसे निकाल के दिखा दो, फिर ऐसे निकाल लेंगे इसे, बस मैं सिमिलरली कर रहा हूं, बताओ सोचकर दिमाग लगाओ क्या निकालना है तुम्हें आपकी बात, बी सी। मैं पूरा फॉर्मूला नहीं खोल रहा, मैं सिमिलरिटी लगा रहा हूं। अरे वैसे तो बी दबा दो सी पे निकाल लो, फिर सी दबा दो बी पे निकाल लो, अरे ऐसे कर लो ना। जैसे इसमें सी और डी आए तो इसमें सी और डी आए नीचे, तो इसमें आ जाएंगे बी और सी, और क्या हुआ होगा इसी तरह से। और क्या रह गया, एफ ए बी निकालना, तो एफ ए बी में क्या होगा, माइनस के ए अपॉन बी आया होगा, और क्या आया होगा, अट्ठा के ना पुट कर दो वन में, बस ये आंसर आ जाएगा। पुट इन वन, जब वन में हम इसे पुट करेंगे इनको तो देखो वहां क्या बनेगा, ध्यान से देखना। बाहर था हमारा one upon D minus A bracket में, इसकी वैल्यू क्या आई, इस वाले की वैल्यू, इसकी वैल्यू बताओ, इसकी वैल्यू आई ये रही माइनस के one upon D C A ये रही, फिर इसकी वैल्यू माइनस के वन अपॉन तो प्लस हो जाएगा one upon B C upon में डी माइनस बी। फिर इस वाले में जाओ, इसकी वैल्यू क्या आई होगी, मैं अलग लिख देता हूं, माइनस के one upon B C minus के वन अपॉन बी सी, इसकी वैल्यू माइनस में आई होगी लेकिन मैंने प्लस कर दिया वन अपॉन ए बी, ये कर दिया, और अपॉन में है सी माइनस ए। बस थोड़ा सा कैलकुलेशन करनी है, वरना तुम्हें पता है तुम तो डायरेक्ट वो आंसर लाना ही है तो वही आंसर लिख दियो, वरना कैलकुलेशन करके देख लियो, क्या बड़ी बात है, कैलकुलेशन करना तुम्हारे लिए बहुत आसान है। इसमें एलसीएम लोगे डीसी और यहाँ आया बी, तो डीसी बी एलसीएम ले लो, या कह दो बी सी डी एलसीएम लो, तो डीसी से डीसी कट गया, क्या बचा केवल बी, तो माइनस के बी आ जाएंगे। अब फिर यहाँ देखो बीसी से बीसी कट जाएगा, डी बच जाएगा, और अपॉन में चल रहा है कितना तुम्हारा डी माइनस बी, तो देखो डी माइनस बी से डी माइनस बी कट जाएगा। बिल्कुल सेम यहाँ करोगे तुम, यहाँ पर इस जगह इसमें ऊपर देखो कॉमन आ जाएगा तुम्हारा ए बी सी, तो ऊपर आ गया माइनस का ए और प्लस का कितना आ गया सी, और अपॉन में चल रहा है सी माइनस ए। ध्यान से देखना, देखो कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन में तुम बहुत एक्सपर्ट हो, फाइनल में हो, कोई ऐसी बड़ी बात थोड़ी है। ये से कट गया तो देखो क्या आ गया, one upon D minus A बाहर चल रहा है, यहाँ पर बैठ गया तुम्हारा one upon B C D, इसमें देखो वन अपॉन क्या बच गया ए बी सी। अब पूरे में एलसीएम ले लो, जब पूरे में एलसीएम लोगे तो ये इस टाइप का जाएगा, ए बस दो मिनट की बात हो रहा है, खत्म हो जाएगा अभी।
One upon D minus A बाहर यहाँ पर आ जाएगा ए बी सी डी। अब यहाँ पे बी सी डी बाहर गए तो क्या क्या बचा, B C D, B C D बाहर गए तो यहाँ ए बचा और माइनस यहाँ बचेगा बी, ये रहा। देखो इसमें माइनस कॉमन ले लो तो ये वाला नहीं, ए बी सी है ना, डी बचेगा डी, डी। इसमें माइनस कॉमन ले लो तो ये कट जाएगा, तो कुल मिलाकर आंसर आ जाएगा माइनस के one upon A B C D. तो बहुत सिंपल लॉजिक है, कोई बड़ी बात नहीं है। Divided Difference तुम समझ गए होगे। अब हम इसे टेबल से भी निकाल सकते हैं, जरा फॉरवर्ड डिफरेंस थे वो टेबल से भी निकाल सकते हैं, तो ऐसे Divided Difference भी टेबल से बनाया जा सकता है। अगली वीडियो में हम टेबल के बारे में सिखाएँगे। ठीक है बच्चों, थैंक यू।